हरिओम जयतु संस्कृतम सर्वेभ्यः नमो नमः। सबको मेरा नमस्कार। आज मैं आपको हमारे घर में, हमारे बगीचे में जो जो फूल सब्जियां हमने उगाए हुए हैं उनके संस्कृत में नाम बताऊंगी। उन्हें आप अच्छी तरह से समझेंगे, क्योंकि जितना हम व्यवहारिकता में संस्कृत को सीखेंगे उतना ही हमें अच्छी तरह से याद होगा। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं सामने पुष्प है, यहाँ पे फूल है। फूल को संस्कृत में बोलते हैं पुष्पम। पुष्पम जो है नपुंसकलिंग है ये, ठीक है। ये हमारे पास पुष्पम है। तो कौन सा पुष्पम है ये? स्थल पुष्प, स्थल पदम, इसको बोलते हैं स्थल पदम। इस फूल को बोलते हैं स्थल पदम। देखिए यहाँ पे इस फूल को बोलते हैं स्थल पदम। याद रखेंगे आप इसको, जहाँ भी ये फूल दिखेगा आप जल्दी से समझ जाएंगे कौन सा फूल है, स्थल पदम। उसके बाद है यहाँ पे धनिया। ये देखिए ये धनिया है, धनिया। धनिया अभी ये पकेगा, फिर इसको काटेंगे, फिर धनिया निकालेंगे। तो धनिए को संस्कृत में कहते हैं धान्यकम, धान्यकम। यहाँ पे देखिए लहसुन, ये है लहसुन, लहसुन। तो संस्कृत में लहसुन को बोलते हैं लशुनम, लहसुनम। यहाँ पे देखिए अब मैं आपको यहाँ पे मूली भी बीजी हुई है, मूली बताती हूँ। ये देखिए ये है मूली, देखो मैं निकाल के बताती हूँ। ये है मूली, क्या है ये? मूली। तो मूली को संस्कृत में क्या कहते हैं, सोचिए। मूली को बोलते हैं मूलकम। मूली को संस्कृत में बोलते हैं मूलकम। आगे मैं और बताती हूँ। यह है मेथी, मेथी यहाँ पे लगी हुई है मेथी। तो ये सारी मेथी है। मेथी को संस्कृत में बोलते हैं मेथिका। यहाँ फिर आ गया धान्यकम, यह है धान्यकम, ठीक है। फिर यहाँ पर हमारे पास धान्यकम है, आगे मेथी का है।
उसके बाद यहाँ पे देखिए गुलाब का फूल है और गुलाब के फूल भी हैं, लेकिन अभी वो खिले हुए नहीं हैं। तो गुलाब के फूल को बोलते हैं, सोचिए सोचिए क्या बोलते हैं संस्कृत में गुलाब के फूल को? पाटलम। ये हमारे पास पाटलम है, गुलाब का फूल है। इसमें अभी लगे नहीं है, इसमें लगेंगे। इसका कलर, इसका जो रंग है वो अलग है। पाटलम है ये, ठीक है, गुलाब का फूल। आगे हमारे पास देखिए यहाँ पे पहचानिए क्या है ये? मटर। मटर देखिए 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 यहाँ पे दिखाती हूँ मैं, ये है मटर। मटर, इसमें मटर भी लगे हुए हैं। ए, ए देखिए ये लगे हुए हैं मटर। ये है मटर। मटर फूल भी पड़े हुए हैं मटर में। तो मटर को संस्कृत में बोलते हैं कलाय। कलाय। मटर को संस्कृत में क्या बोलते हैं? कलाय। जहाँ भी आपको मटर दिखे आप क्या बोलेंगे? कलाय। उसके बाद देखिए ये सरसों है। सरसों अभी इसमें से सरसों की ये पकेगी, फिर इसमें से सरसों का बीज निकलेगा। सरसों का साग भी बनता है। साग को संस्कृत में साकम बोलते हैं और सरसों को सरसपह। सरसपह सरसों को बोलते हैं सरसपह। तो सरसपह का साकम खाते हैं, साग खाते हैं। ये देखिए मटर, मटर को बोलते हैं कलाय। यहाँ पे अभी मैं और दिखाती हूँ आपको मटर मटर। उसके बाद अभी ये देखो ये मूली है हमारी, दिख रही है कि नहीं? हाँ ये है मूली, मूलकम लहसुनम। फिर दोबारा आ गए कलाय, कलाय मटर। अब ये देखिए सलजम, ये है सलजम इधर। अभी ये छोटे छोटे हैं, अभी इनमें लगेंगे सलजम। तो सलजम को बोलते हैं, सलजम भी बोलते हैं, सलगम भी बोलते हैं हिंदी में। तो ये देखिए अभी ये सलगम छोटे छोटे हैं, तो सलगम को संस्कृत में बोलते हैं शिखामूलम। शिखामूलम। सलगम को बोलते हैं शिखामूलम। ये देखिए छोटा सा है अभी, चलो निकाल के बताती हूँ मैं। शिखामूलम, शिखामूलम। सलगम को बोलते हैं शिखामूलम।
अब यहाँ पे देखेंगे इसको, ये है हमारा, पहचानिए, पालक। लेकिन इसको निकाल दिया है, कल ही निकाला है, इसका साग बनाया हुआ था। तो ये है पालक। पालक को संस्कृत में बोलते हैं पालकः, पालकः, पालकः। उसके बाद है हमारे पास यहाँ पे देखो गोभी, फूल गोभी है। यहाँ पे इसमें फूल पड़ा हुआ है फूल गोभी में। ये देखिए, ये नेचुरल है, बिल्कुल प्राकृतिक तौर से उगाई हुई है, ऑर्गेनिक, बिना किसी स्प्रे के। बहुत ही पौष्टिक होती हैं ऐसी सब्जियां। ये देखिए यहाँ पे फूल गोभी, इसको बोलते हैं संस्कृत में गोजिह्वा। इसको क्या बोलते हैं? गोजिह्वा। उसके बाद मैं अभी आपको आगे थोड़ा सा और बता देती हूँ। ये देखो, ये आग जलाई हुई है, आग को बोलते हैं संस्कृत में अग्नि। अब ये हमारे पास आलू, ये है आलू। आलू को संस्कृत में बोलते हैं आलूकम। आलू का ये पौधा है। जब इसको हम नीचे से खुदाई करेंगे, खोदेंगे, तो इसके नीचे आपको आलू मिलेंगे। ये है आलू। अभी और भी हैं, लेकिन वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी। अभी पलांडू भी है, पलांडू, पलांडू का अर्थ होता है प्याज, लेकिन अभी के लिए इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक करें तथा अगली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।